हेलो फैमिली, जय श्री राम। तो आज है mayeke में तीसरा दिन और आज हम लोग निकल रहे हैं कहीं बाहर घूमने के लिए। तो यहाँ पे हो गई हूँ मैं तैयार, मम्मी भी हो गई है तैयार, सब लोग घर में रेडी हो गए थे क्योंकि हर बार हम लोग आते हैं ना तो हम लोग कहीं जा नहीं पाते हैं, इसलिए इस बार डिसाइड हुआ था कि चलो कहीं चलते हैं बाहर घूमने के लिए। तो फिर यहाँ पे देख लीजिए कि भाभी भी रेडी हो गई है, हम लोग सब लोग रेडी होके ना बाहर आ गए हैं, अपने फ्लैट के आ, सामने खड़े हैं, टोटो का वेट कर रहे थे। तो यहाँ पे देख लीजिए कि भैया पापा सब लोग हम लोग जा रहे हैं घूमने के लिए। वैसे पापा भैया को टाइम नहीं मिलता है, लेकिन मैं गई थी तो उन लोग को भी थोड़ा सा टाइम मिल गया बाहर निकलने का। तो बच्चे तो बहुत ही ज़्यादा खुश थे क्योंकि उन लोग को घूमने जाना था। तो ऐसे घूमना है तो किसको बुरा लगेगा, कौन बच्चे को बुरा लगेगा। तो यहाँ पे देख लीजिए कि लड्डू हो गई है रेडी और पापा की गोदी में है, अपने दादाजी की गोदी में है। यहाँ भैया शूज़ पहना रहा है उसको। और वो लड्डू क्या करती है ना कि उसका नाम है तनिषी और प्यार से सबको ना उसको लड्डू बोलते हैं। तो वो ना अपना शूज़ बार बार खोल देती है और खोल के ना नीचे चलने की कोशिश करती है। तो यहाँ पे देख लीजिए कि हम लोग सबको ही बैठ गए टोटो में, अब हम लोग जा रहे हैं पार्क। तो ये खड़गपुर में एक फेमस पार्क है जो कि मैं कभी नहीं गई थी, ये फर्स्ट टाइम मैं जा रही हूँ। तो यहाँ पे देख लीजिए कि सब लोग हम लोग बैठ गए हैं टोटो में। और जो लड्डू है ना वो तो बहुत ही ज़्यादा खुश थी। आप लोग ना आगे देखेंगे कि लड्डू का इतनी जगह बहुत अच्छा अच्छा एक्सप्रेशन देखने के लिए मिला है कि आप लोग भी देखेंगे और बोलेंगे कि वाह। तो हम लोग पहुंच गए हैं रेलवे गार्डन और यहाँ पे भाभी ले रही है टिकट। और वहाँ पे देख लीजिए कि लड्डू फिर से शूज़ खोल दिए जो कि भाभी वहाँ सामने रख दिए। देख रहे होंगे आप लोग, ध्यान से देखेंगे तब आप लोग को दिखेगा। तो हम लोग टिकट मिल गई है, हम लोग अंदर आ गए हैं पार्क में। और यहाँ पे देख लीजिए कि पार्क बहुत ही ज़्यादा बड़ा है और अच्छा है। मुझे, मैं तो नहीं गई थी, फर्स्ट टाइम गई हूँ। तो यहाँ पे देख लीजिए कि अब बच्चे दौड़ के गए झूला झूलने के लिए। तो आप लोग देख सकते हैं कि उन लोग का एक्साइटमेंट कितना ज़्यादा है। तो यहाँ पे देख लीजिए खुशी को <laughs> कैसे दौड़ रही है, एकदम हड़बड़ हड़बड़ दौड़ के जा रही है। बस उसका है कि क्या झूले, किस पे चढ़ जाए, किस पे बैठ जाए, क्या खेले नहीं खेले। तो यहाँ पे खुशी स्लाइड करने वाली थी, तब तक लड्डू स्लाइड कर दी। अब बेचारी रुक गई है क्योंकि उतरेगी तो फिर लड्डू को चोट लग जाएगी, इसीलिए वो वहाँ पे वेट कर रही है। तो लड्डू उतर गई। यहाँ पे देख लीजिए कि कैसे पैर अपना कर रही है। तो हम लोग भी बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रहे थे, बहुत मज़ा आ रहा था पार्क में। तो हम लोग सोचे कि अंदर जाने से पहले यहाँ सामने जो भी झूला है वो सब झूल लेते। और यहाँ पे देख लीजिए फ्रेंड्स कि भैया और भाभी ना मुझे भी बैठा दिए थे, बोले कि बच्चों के साथ तुम भी झूलो, बुआ हो तो तुमको भी झूलना पड़ेगा। तो यहाँ पे देख लीजिए कि लड्डू बैठ ही नहीं रही है और बार बार वो अपना शूज़ खोल दे रही थी। तो शूज़ के ऊपर भी एक बहुत बड़ा कांड हो गया था फ्रेंड्स, वो आपको आगे ब्लॉग में पता चलेगा। तो यहाँ पे देख लीजिए कि लड्डू अपना शूज़ खोल दिए, फिर उसकी मम्मी परेशानी से पकड़ने में। और फ्रेंड्स यहाँ ना मेरे और भाभी के दिमाग में बस एक ही चीज़ चल रही थी कि बच्चे कोई पकड़ ले ताकि हम लोग अपना एंजॉयमेंट कर पाए, जो कि ऐसा पॉसिबल कैसे हो सकता है फ्रेंड्स, <laughs> बच्चे हैं तो उनको पहले देखना ज़रूरी है। तो यहाँ जैसे हम लोग को टाइम मिल रहा था ना, तो हम लोग बारी बारी से बच्चों के साथ हम लोग भी झूल ले रहे थे। तो यहाँ पे ना पापा सारा रिकॉर्डिंग कर रहे हैं और ये दोनों बहन ना यहाँ वहाँ तुरंत कहाँ से कहाँ भाग जा रही थी, चली जा रही थी। अब मैं वही देखते रह रही थी कि आखिर गई कहाँ, क्योंकि पार्क काफ़ी ज़्यादा बड़ा है फ्रेंड्स, तो इसीलिए बच्चों पर नज़र रखना बहुत <laughs> ज़्यादा ज़रूरी है। और यहाँ पे देख लीजिए कि लड्डू झूला तो उसको झूलना नहीं है, लेकिन फिर भी वो बार बार आ रही है झूला के पास झूलने के लिए। तो यहाँ पे देख लीजिए कि भैया बोल रहे थे कि चलो बैठा देते, झुला देते, लेकिन वो नहीं झू झूलेगी नहीं, पर उसे बस देखना है कि क्या है, क्या चीज़ है, क्या सामान है। और यहाँ बेचारी मम्मी थैला लेके घूम रही है और सब इधर उधर चले गए अपना झूलने के लिए। देखिए मैं आगे आगे भाग रही हूँ। मैं सोची मुझे ना फ्रेंड्स वहाँ पे दिख गया था झूला जो कि खाली था, तो मैं सोची ना जल्दी जल्दी जाके झूल लेती, वैसे तो झूलने का मौका नहीं मिलेगा, तो इसीलिए पापा फ़ोन पकड़े थे। तो मैं सोची कि चलो वहाँ पे झूला मुझे खाली मिला है तो चलो बैठ के झूल लेते। तो देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे एक झूला खाली है। और ये पेड़ में देख लीजिए फ्रेंड्स कि कितना अच्छा कलर किया हुआ है ना, जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो यहाँ पे ना मैं बैठ गई और यहाँ खुशी ना गुस्सा हो गई कि मम्मी क्यों बैठ के झूल रही है। अब <laughs> गुस्सा में ना फ्रेंड चली गई वहाँ जहाँ लड्डू झूल रही थी। तो यहाँ पे देख लीजिए कि मैं थोड़ा बहुत झूल रही हूँ। और ये झूला ऐसा था ना फ्रेंड्स कि कोई भी ना ज़्यादा देर झूल नहीं पाएंगे, क्योंकि ये झूला के ना किनारे किनारे ऐसे बॉर्डर जैसा ना उठा उठा ऐसे डिज़ाइन जैसा था। आप लोग ध्यान से देखेंगे तो आप लोगों को दिखेगा। तो ये ऐसा ना उठा उठा जैसा था जो कि ना पैर में बहुत ही ज़्यादा लग रहा था फ्रेंड्स, मतलब आराम से आप झूला नहीं झूल पाएंगे, एंजॉय नहीं कर पाएंगे। तो इसीलिए मैं थोड़ा सा झूली, उसके बाद मैं हट गई। और यहाँ पे देख लीजिए कि लड्डू इस वाले झूले में बैठी है, जो कि उसको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा था झूला झूलने में। और उसके पापा <laughs> परेशान थे उसको झुलाने में, लेकिन वो थी कि झूला पे ना खड़ा खड़ा होना चाह रही थी, तो खड़े होगी तो गिर जाएगी, लेकिन अभी वो छोटी है तो उसको उतना नहीं समझ में आ रहा है। और यहाँ पे देख लीजिए कि मैं खुशी को बोली कि खुशी आप भी लड्डू जिसमें झूली है आप भी झूल लो, तो वो बोली कि नहीं मैं नहीं झूलूंगी। तो यहाँ पे देख लीजिए कि वो उन लोग का है कि बस मुझे छोड़ दीजिए दोनों बहन का।
हाँ तो गाइस वो मेरी वीडियो अच्छा है तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और देखिए तनिषा को सबकी हुई मामू के पास इतनी अच्छी जैसे और मम्मी के नाखून तो बड़ा है तो कैसे कर पाती है तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब। देखिए वो झूले नहीं झूले तनिषी तो वो अभी खड़ी हुई बेंच में ऐसा है तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और मेरे को वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। और मैं दौड़ के आ गई हूँ तो मैं यहाँ पर भी बैठ गई हूँ। तभी मैं जा रही हूँ पिकनिक करने।
और हेलो गाइस, यहाँ पर तनिषा बैठी हुई है।
और यहाँ से मम्मी दौड़ के आ गई है तो अभी मम्मी भी कर रही अपना। और जो सभी हाथ रहेगा सब बच्चे आएगा, मैं सीटी आएगा सब कान खोल के। हाँ तो गाइस फ़ोन में मिलती बाय।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं अपना वॉइस ओवर कर रही थी तो खुशी आ गई दौड़ के और वो फ़ोन ले ली, बोली कि मुझे भी करना है, मुझे भी बोलना है, मम्मी आप क्या बोल रहे हो, मैं भी बोलूँगी, मैं भी करूँगी।
नानी अभी बैठे तो फ़ोटो खिंचा रहे हैं।
तो वो फ़ोन छीन के ना फ्रेंड्स वो अपना वॉइस ओवर की है।
अभी मैं पिकनिक कर रही हूँ तो बहुत अच्छा लग रहा है।
और यहाँ पे देख लीजिए कि मम्मी पापा का फ़ोटोशूट हो गया है और यहाँ पे बच्चे बैठ के अपना पिकनिक कर रहे हैं जो कि चिप्स और कोल्ड ड्रिंक पी रहे थे।
पिकनिक करने में बहुत मस्त हो रहा है। तो फिर फिर
और यहाँ पे देख लीजिए कि कितनी सुंदर मूर्ति है, ये गौतम बुद्ध की मूर्ति है। और यहाँ पे बहुत सारे रील्स हमने बनाए जो कि बहुत अच्छे अच्छे बने थे। और यहाँ पे फिर गार्डन में ना सब बहुत सारे फ्लावर्स थे फ्रेंड्स जो कि ना मतलब फ्रेश भी थे और बहुत सारे ना सूख भी गए थे। तो आप लोगों को दिख ही रहा होगा वीडियो में कि बहुत सारे फ्रेश दिख भी रहे थे, बहुत सारे फ्लावर्स ना सूख गए थे, मुरझा गए थे। तो यहाँ पे देख लीजिए कि गार्डन बहुत ही ज़्यादा सुंदर, मतलब बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था। तो यहाँ पे हम लोग थोड़ी देर घूमे, उसके बाद फिर ना हम लोग चले गए वहाँ एक गांव करके था जो कि इस पार्क के अंदर ही था। तो वहाँ फिर भाभी बोली कि चलिए वहाँ पे चल जाते हैं, नहीं तो फिर अंधेरा हो जाएगा तो हम लोग वो जगह घूम नहीं पाएंगे। तो वहाँ पे हम अभी हम लोग जा रहे हैं। यहाँ पे तो सारा घूमना हो गया है। और यहाँ पे ना वाइट कलर का ये जो फूल था ना फ्रेंड्स, बहुत ही खूबसूरत लग रहा था। तो यहाँ पे देख लीजिए कि बहुत सारा मतलब खिला हुआ है फूल और काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। और गार्डन भी बहुत ही ज़्यादा बड़ा था, बहुत सारे फ्लावर्स लगे हुए थे, रोज़ गार्डन अलग से था।
जिसमें कि रोज़ बहुत सारे हुए भी थे, बहुत मुरझाए भी थे। तो यहाँ पे देख लीजिए आप लोग को रेड है, पिंक है, बहुत तरह के रोज़ थे वहाँ पे। और यहाँ पे देख लीजिए फ्रेंड्स, ये वीडियो का सबसे अच्छा पार्ट है फ्रेंड्स कि यहाँ ना बहुत सारे रैबिट आप लोग को देखने के लिए मिलेंगे। बहुत सारे रैबिट थे फ्रेंड्स यहाँ पे, बच्चे तो देख के बहुत ही ज़्यादा खुश हो गए थे। अब वो चाह रहे थे ना रैबिट को पकड़ने के लिए, जो कि पॉसिबल नहीं था। और यहाँ पे ना खुशी स्लो मोशन में दौड़ दौड़ के आ रही है, सोचिए ना कि मम्मी उसकी वीडियो बना रही है तो इसीलिए वो ऐसा कारनामा सब कर रही है। तो यहाँ हम लोग निकल गए वही जो गांव जो देखना था, जो कि यहाँ पे अंदर में ना फ्रेंड्स बनाया गया है कि एक्चुअली में गांव, क्योंकि अब तो बहुत मतलब मैक्सिमम लोग शहर में ही रहते हैं, गांव कैसा बहुत लोगों को पता भी नहीं होता है कि गांव कैसा था पहले के ज़माने में, कैसे रहते थे लोग। तो वो सारी चीज़ ना आपको आज के वीडियो में पता चलेगी। तो यहाँ पे हम लोग आ गए टिकट काउंटर में, गोल गांव करके नाम था उस जगह का। तो यहाँ पे टिकट ले लिए हैं और अब हम लोग जा रहे हैं अंदर गोल गांव में अंदर। तो यहाँ पे देख लीजिए कि जैसे ही हम लोग अंदर गए ना फ्रेंड्स, तो आप लोग बस ध्यान दीजिएगा, लड्डू का एक्सप्रेशन आप लोग देखिएगा, आप लोग हैरान रह जाएंगे। यहाँ पे देख लीजिए कि वाइट कलर का जो बत्तख है ना फ्रेंड्स, तो ये तो बच्चे देख के बहुत ही ज़्यादा खुश हो गए पहले तो। और उसके बाद देख लीजिए कि अभी आप लोग बस देखिए लड्डू का एक्सप्रेशन आप देखिएगा। हाँ, तो यहाँ पे देख लीजिए कि बतख हम लोग की तरफ देख रहा है और उसके बाद फिर भैया ना लड्डू को नीचे उतार दिए हैं। तो जैसे ही लड्डू नीचे उतरेगी ना, उसके बाद आप बस लड्डू की आंखें देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स उसकी आंखें देख रहे हैं फ्रेंड्स आप लोग, ये देखिए फ्रेंड्स इतनी ज़्यादा मतलब वो चौंक गई थी, इतनी ज़्यादा खुश थी ना कि वो बता नहीं पा रही थी, वो अपनी खुशी को जाहिर नहीं कर पा रही थी कि क्या करे, कैसे खेले, क्या कर ले। उस वो ना बार बार जा रही थी उसको पकड़ने के लिए, जो कि पकड़ नहीं पा रही थी क्योंकि डक तो भाग जा रहा था बाहर आगे आगे। तो यहाँ पे देख लीजिए कि वाइट कलर का जो है वो हम लोग के साथ साथ में ही चल रहा था। और इस साइड में ना फ्रेंड्स सारा वो डक का घर बना हुआ था, जिसमें कि छोटे छोटे बच्चे भी थे डक के। और यहाँ पे बोटिंग का है फ्रेंड्स, तो हम लोगों ने तो बोटिंग नहीं की थी क्योंकि शाम हो गया था, तो जल्दी घर भी जाना था। तो बोटिंग के लिए आप अगर आप दिन में आएंगे और थोड़ा पहले आएंगे तब आप बोटिंग कर सकते हैं, शाम को बंद हो जाता है, बोटिंग करना अलाउ नहीं रहता है। और यहाँ पे देख लीजिए कि बहुत तरह के डक हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे ना डक के बच्चे भी हैं, तो आप लोग देख सकते हैं अंदर। यहाँ पे देखिए छोटे-छोटे, और वो उनकी माँ है जो कि गुस्सा हो रही थी कि मेरे बच्चों को कोई छुए ना, हाथ ना लगाए। तो यहाँ पे देख लीजिए फिर हम लोग आगे आगे बढ़ते गए देखने के लिए कि आगे क्या-क्या है। तो यहाँ पे देख लीजिए फ्रेंड्स, छोटे-छोटे ना ऐसे हट जैसे बने हुए थे और सब में ना नाम लिखा हुआ था। यहाँ पे देख लीजिए ये डक हाउस लिखा हुआ है और बगल में ये बड़ा सा पॉन्ड जैसा है जहाँ की बोटिंग वोटिंग होता है। और यहाँ पे भी है, क्या है पता नहीं, जो कि यहाँ तो कुछ नाम नहीं लिखा हुआ है। तो ऐसे ना घूमने में ना फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा था, अच्छा लग रहा था। और फर्स्ट टाइम इस जगह पे हम लोग गए थे ना तो बहुत ही अच्छा लग रहा था।
तो आप लोग देख लीजिए कि ये कैसा है विलेज गोलगांव। तो अंदर आप जाएंगे ना फ्रेंड्स तो आप लोग को और भी बहुत सारी चीज़ें देखने के लिए मिलेगी। तो आप लोग व्लॉग में बने रहिए और व्लॉग को पूरा एंजॉय करिए। तो हम लोग धीरे धीरे मम्मी पापा बढ़ रहे थे और हम लोग धीरे धीरे घूमते जा रहे थे। तो यहाँ पे देख लीजिए कि यहाँ पे डाकघर लिखा हुआ है। तो डाकघर मतलब आप लोग को पता ही होगा फ्रेंड्स डाकघर क्या होता है। और यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे लिखा हुआ है चाय दुकान, चाय दुकान लिखा हुआ है। ये क्या है, चाय दूव, चाय दूव लिखा हुआ है। यहाँ पे देख लीजिए कि इसकी फ़ोटो बनी हुई है। तो फ्रेंड्स ये मतलब इस साइड जैसा है ना तो उस साइड भी वैसे ही है घूमने के लिए। तो उस तरफ तो हम लोग नहीं गए थे, हम लोग खाली इस तरफ ही घूम के आ गए थे। यहाँ पे देख लीजिए कि बड़ा सा मुर्गा ऐसे बना हुआ है जो कि देखने में ओरिजिनल लग रहा है लेकिन है नहीं। यहाँ पे दवा खाना है और भी बहुत सारी चीज़ें। तो ऐसे छोटी छोटी करके बना हुआ है, पंचायत भवन है, किला का है सब। तो बहुत सारी चीज़ें थी फ्रेंड्स। यहाँ पे देख लीजिए कि लेडीज़ कितनी मेहनत करती थी जो कि घास ऐसे सर पे उठा के लेके आती थी, तो वो चीज़ यहाँ पे दर्शाया गया है। तो यहाँ पे देख लीजिए कि क्रिसमस का भी यहाँ पे सेंटर सब कुछ बना हुआ है अच्छे से। तो बहुत ही अच्छा लगा फ्रेंड्स घूमने में। बच्चों को लेके आएंगे आप लोग तो बहुत ज़्यादा एंजॉय करेंगे बच्चे। और यहाँ पे छोटा सा पुल जैसा बना हुआ है जो कि आप क्रॉस करके उधर जाएंगे तो वहाँ भी बहुत सारी चीज़ें हैं देखने के लिए। तो यहाँ पे देखिए खुशी और ईशाना आगे आगे भाग गई थी, उन लोग पहले ही घूम रही थी, सोच लीजिए कि कहाँ कहाँ चली गई है। और जिस दिन हम लोग गए थे फ्रेंड्स उस दिन बहुत ज़्यादा भीड़ नहीं थी, तो हम लोग बहुत ही अच्छे से और आराम से घूम लिए थे। तो यहाँ पे देख लीजिए कि मम्मी भी चल रही है। वैसे मम्मी को भी निकलने का मौका नहीं मिलता है, लेकिन मैं गई थी तो सबको एक मौका मिल गया बाहर निकलने का, तो सब लोग बहुत ज़्यादा एंजॉय किए, हम लोग घूमे फिरे। वो मतलब बहुत ही ज़्यादा फैमिली टाइम जो होता है ना फ्रेंड्स वो बहुत ही ज़रूरी है। मतलब हफ्ते में एक दिन आप अपनी फैमिली के साथ ना ज़रूर बाहर निकलिए, बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और ये सारी चीज़ें क्या होती है ना फ्रेंड्स, यही मेमोरी रह जाती है। क्योंकि अगर हम सोचेंगे ना कि ये अरे टाइम नहीं है, नहीं जाएंगे, नहीं जाएंगे, टाइम नहीं, तो ये तो कभी ज़िंदगी में टाइम आने नहीं वाला है फ्रेंड्स। इसके लिए आपको खुद ही टाइम निकालना पड़ेगा अपनी फैमिली के लिए, क्योंकि यही सारी चीज़ें ना मेमोरी है जो कि हम अगर नहीं निकलेंगे बाहर तो ज़िंदगी भर वही घर में ही रहे, खाओ, बनाओ, खिलाओ, इसी में चला जाएगा। तो इसीलिए फैमिली को भी टाइम देना बहुत ज़रूरी है। बच्चे सबसे ज़्यादा खुशी तो बच्चों को होती है फ्रेंड्स। और यहाँ पे देख लीजिए कि भाभी ना उसको <laughs> खुशी को बोल रही कि ये मम्मी है, यहाँ पे मसाला पीस रही है। और खुशी भी ना हाथ पकड़ ली, बोल रही मम्मी मम्मी कर रही थी। तो ये सारी चीज़ें हैं फ्रेंड्स जो कि ना हम लोग बहुत ज़्यादा इंजॉय किए थे। तो सोचिए कि हम लोग घूमे तो ये एक बहुत ही अच्छा मतलब क्या बोला जाए। और यहाँ पे शंकर भगवान का है मंदिर ऊपर में, तो बहुत अच्छा लगा फ्रेंड्स। और ये आज का व्लॉग आप लोग को बहुत ज़्यादा पसंद आना चाहिए जहाँ तक मुझे लग रहा है, क्योंकि ये सारी चीज़ें आप लोग को अभी तक मेरे व्लॉग में नहीं देखने के लिए मिला है। जो कि यहाँ पे देख लीजिए बैलगाड़ी है, मतलब बहुत सारी चीज़ें बनी हुई थी। यहाँ पे देख लीजिए लेडीज़ कैसे कुआँ से पानी उठा के मटके में भर के लेके जाती थी अपने घर पे। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे दर्शाई गई है। तो यहाँ पे देख लीजिए फ्रेंड्स की बोटिंग भी हो रहा था, पर हम लोगों ने नहीं किया बोटिंग। तो यहाँ पे फिर हम लोग घूम फिर के निकल आए बाहर, क्योंकि फिर शाम भी हो रहा था। तो यहाँ पे देख लीजिए कि तो आपको कैसा लगा फ्रेंड्स व्लॉग ज़रूर बताइएगा। अभी व्लॉग में आप लोग बने रहिए, व्लॉग एंड नहीं हुआ है, क्योंकि अभी व्लॉग में ना और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ कुछ आने वाला है जो कि आप लोग देखेंगे पूरा, तब आपको पता चलेगा। और यहाँ पे ना इन लोग ना दौड़ा भी देते हैं फ्रेंड्स, <laughs> तो बच्चे को क्या दौड़ाएंगे, बच्चे खुद ही इन लोग को दौड़ा दे रहे थे। <laughs> और यहाँ पे देख लीजिए फ्रेंड्स कि यहाँ पे ना हम लोग को दिखा था फ़िश, जो कि हम लोग रुक गए फ़िश देखने के लिए। तो वहाँ पे देख सकते हैं आप, ब्लैक ब्लैक आपको दिख रहा है, तो वो मछली है। तो वही देखने के लिए ना हम लोग रुक गए। देख रहे हैं आप लोग को दिख ही रहा होगा फ्रेंड्स, यहाँ पे ना मछली है ब्लैक कलर की, और क्या मछली है फ्रेंड्स पता नहीं, पर वो मछली है। तो मैं जूम की उतना ही जूम हुआ, और ज़्यादा नीचे हम लोग जा नहीं रहे थे कि बाई चांस पैर वैर ना फिसल जाए, इसीलिए मम्मी गुस्सा कर रही थी कि आगे मत जाओ। और वहाँ पे देख लीजिए फ्रेंड्स कि दो बतख पानी में ऐसे ही घूम रहे टहल रहे, जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग कि दो बतख कैसे पानी में, मतलब ये सारी चीज़ें जो है ना हम लोग टीवी में देखते हैं, वो आप रियल में अपने आँखों से देखेंगे ना फ्रेंड्स तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे हम लोग फिर गोल गाँव से निकल गए हैं बाहर, और बाहर जाने के बाद उसके बाद यहाँ पे ना फ्रेंड्स टॉय ट्रेन करके था, छोटा सा ट्रेन था, जो कि यहाँ पूरा मतलब आपको राउंड लगवाएगा पार्क का, जो कि आपको पूरा देखने के लिए मिलेगा। तो भैया बोले कि चलो बच्चों को उसी पे बैठा देते हैं, उन लोग एंजॉय करेंगे। तो मम्मी नहीं बैठ रही थी, मम्मी डर रही थी। मम्मी सोच रही थी कि जैसे मेला में होता है ना फ्रेंड्स, वो ड्रैगन वाला जो कि बहुत तेज़ी से भागता है, तो मम्मी को ना वही फीलिंग आ रहा था। मम्मी सोची थी कि बहुत तेज़ से भगाएगा दौड़ाएगा, तो इसी इस डर से ना मम्मी नहीं बैठी।
तो उसके बाद फ्रेंड्स हम लोग तो बैठ गए सब कोई और यहाँ पे भैया, पापा, भाभी हम लोग सब लोग बैठे थे सिवाय मम्मी के। मम्मी नहीं बैठी, मम्मी बोली कि नहीं हम नहीं बैठेंगे। <laughs> तो यहाँ पे हम लोग बैठ गए हैं और लड्डू को देख लीजिए आप लोग की लड्डू सोची कि अब पापा कहाँ बैठा दिए, पापा किधर बैठा दिए हैं लड्डू को। और यहाँ पे देख लीजिए कि सारे बच्चे हम लोग सबको ही खुश है। तो बच्चों के बहाने ना फ्रेंड्स मतलब बड़े लोगों का भी अच्छा एंजॉयमेंट हो जाता है। इसीलिए खुद तो टाइम नहीं मिलेगा फ्रेंड्स, कम से कम बच्चों के लिए ज़रूर घर से निकलिए, बच्चों को घुमाइए ताकि आप लोग भी घूम सके, नहीं तो कभी घूमना होगा ही नहीं। वैसे सोचते रहेंगे तो कभी घूमना नहीं होगा, इसीलिए बच्चों के बहाने तो ज़रूर निकल जाइए। तो यहाँ पे देख लीजिए कि धीरे धीरे ट्रेन निकल पड़ी थी अपनी रफ्तार से और हम लोग पूरा जो व्यूज़ है उसका एंजॉय कर रहे थे एकदम। और शाम हो गया था फ्रेंड्स, तो मच्छर भी ना बहुत ही ज़्यादा थे फ्रेंड्स। तो यहाँ देख रहे हैं आपकी ट्रेन कितनी ज़्यादा स्पीड से चल रही है, आपको दिख ही रहा होगा। इस स्पीड से तो इंसान दस राउंड लगा ले। <laughs> तो यहाँ पे देख लीजिए लड्डू भी देख रही है पूरा ध्यान से, कोई भी चीज़ ना फ्रेंड्स वो बहुत ही ज़्यादा ध्यान से देखती है। तो यहाँ पे देख लीजिए खुशी का एक्सप्रेशन देख लीजिए, सारे बच्चे कितने खुश थे। खुशी को देख लीजिए, खुशी की खुशी बहुत ही ज़्यादा खुश थी, इसलिए इसका नाम खुशी है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देख लीजिए कि जंगल बहुत ही ज़्यादा घना जंगल था और जंगल में ना बहुत सारे एनिमल्स की ऐसे बना हुआ था मिट्टी का। तो यहाँ पे देख लीजिए आगे आपको दिखेगा और यहाँ लड्डू को कुछ दिख गया है जो कि वो बड़े ध्यान से देख रही है। तो यहाँ पे देख लीजिए कि यहाँ पे एलिफेंट बना हुआ है। तो ऐसे क्या होगा ना फ्रेंड्स, बच्चे देखेंगे तो उन लोग समझेंगे कि अच्छा इसे एलिफेंट कहते हैं। जैसे कि बच्चे मतलब ये सारी बेसिक चीज़ें हैं जो कि बच्चों को पता होनी चाहिए, तो देख के भी वो सीख जाते हैं। इसीलिए पेरेंट्स पार्क लेके आते हैं, गार्डन लेके आते हैं ताकि बच्चे बाहर निकले, कुछ देखे तो सीखे। और यहाँ पे देख लीजिए कि एलिफेंट चला गया है, अब फिर टाइगर आएगा, लायन आएगा, ऐसे ही करके बहुत सारे एनिमल्स हैं, कुछ कुछ है तो वो सारी चीज़ें आएंगी। और ये सारा कुछ हम लोग ने अच्छे से घूम लिया है, बस ट्रेन में घूमना बचा था। तो यहाँ पे देख लीजिए कि सब कुछ घूमने के बाद, और यहाँ पे बच्चों का था कि वो घूम तो रहे हैं, देख रहे हैं फ्रेंड्स, सब कुछ एंजॉय कर रहे हैं, लेकिन अब उसके बाद होता है ना कि अब घूम लिए, अब क्या, घूमना तो हो गया, अब है कुछ खाना।
तो फ्रेंड्स घूमने के बाद ना हम लोग वहाँ पे सॉफ्टी खाएँ और सॉफ्टी खाने के बाद हम लोग आ गए घर। और घर पे फिर भाभी बोली कि चलिए आज बिरयानी खाते हैं। तो भैया फटाफट से बिरयानी ले आए, चिकन बिरयानी और चिकन टिक्का कुछ ऐसे ही था। तो यहाँ पे देख लीजिए कि भैया और भाभी वही प्लान किए थे कि रात का डिनर हम लोग यही, क्योंकि बच्चों को पसंद है बिरयानी बहुत ज़्यादा, इसलिए वही प्लान हुआ कि वही आएगा। उसके बाद ना फ्रेंड्स घूमने के बाद हम लोग इतने ज़्यादा थक गए थे और भूख भी इतनी ज़्यादा लगी थी ना फ्रेंड्स कि कुछ समझ नहीं आ रहा था, बस लग रहा था कि खाए पिए और आराम से सो जाए। तो यहाँ पे देख लीजिए भाभी फटाफट से निकाल रही है। उसके बाद आप देखिएगा फ्रेंड्स कि यहाँ पे जैसे ही निकला है खाना तो यहाँ पे देख लीजिए कि बच्चे तो यहाँ से डायरेक्ट ही टूट पड़े हैं खाने के लिए, क्योंकि उन लोग को भी बहुत तेज़ की भूख लगी थी। जब हम बड़ों से बर्दाश्त नहीं हो रहा था तो वो तो बच्चे ही हैं। तो हम लोग बस एक सॉफ्टी खाए थे और वहाँ से सीधा घर आ गए और घर में ही भैया ले आए थे बाहर से बिरयानी। और यहाँ पे देख लीजिए ये रेड रेड चिकन जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा यम्मी दिख रहा था फ्रेंड्स, और खाने में तो खाने में तो बहुत ही लाजवाब था एकदम, मतलब मज़ा ही आ गया था। उस दिन हम लोग घूमे थे, घूमे फिर घर में जो खाए पिए ना एंजॉय किए। तो ये टाइम जो था ना फ्रेंड्स, ये बहुत ही ज़्यादा बेस्ट टाइम था जो कि मैं मायके में बिता के आई हूँ। और यहाँ पे देख लीजिए तीनों बच्चे आराम से बैठ के बिरयानी में से चावल चुन चुन के खा रहे हैं। <laughs> और यहाँ पे देख लीजिए कि खुशी चिकन पे टूट पड़ी है, खुशी को चिकन बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो यहाँ पे देख लीजिए भाभी निकाल रही है और यहाँ पे चिकन बच्चे हाथ लगा दिए हैं खाने के लिए। और ईशाना बोल रही है कि बैठो बैठो मिल रहा है, सबको मिलेगा, बैठो आराम से खाओ। तो वो थोड़ी बड़ी हो गई है फ्रेंड्स, इसलिए वो थोड़ी सी समझदार हो गई है। और ये दोनों अभी छोटे हैं, इन लोग को नहीं समझ है, तो इन लोग अपना चंचल वाला जो है हरकत है वो सब करते रहते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए कि खाना अब निकल गया है। और अब आप जो देखेंगे ना फ्रेंड्स <laughs> वो आप देख के एकदम हैरान रह जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे आपको दिख रहा है अभी खाना ना, ये खाना साफ़ होने में ना फ्रेंड्स मुश्किल से पंद्रह मिनट लगा होगा, जो जो कि भूख इतनी ज़्यादा सबको लगी हुई थी ना कि किसी से बर्दाश्त नहीं हो रहा था, बस वेट हो रहा था कि कब खाना खुले। और भैया ना फ्रेंड्स कोई भी चीज़ लेते हैं ना तो वो बहुत ही ज़्यादा ले लेते हैं। तो भैया तीन प्लेट यहाँ पे बिरयानी लिए थे, तो दो प्लेट तो हम लोग खा लिए, दो अढ़ाई प्लेट खाए, आधा प्लेट बच ही गया था। और उसके बाद फिर हुआ सधाने का टाइम, मतलब जितनी भूख लगी थी वो तो फटाफट सबने खा ली, उसके बाद फिर बच गया तो अब बैठ के सधाना पड़ गया।
तो फिर थोड़ा सा जो बचा तो भाभी रख दी थी। तो यहाँ पे देख लीजिए कि खाना सर्व हो गया है और हम लोग को कुछ दिख नहीं रहा है सिर्फ खाने के सिवाय। तो यहाँ पे हम लोग टूट पड़े हैं खाने पे। और बच्चे को तो बच्चे लोग को बिरयानी बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो उन लोग मामा घर आते हैं ना तो बोलते कि बिरयानी खाऊंगी, मैं तो बिरयानी खाऊंगी। <laughs> तो इसलिए भी बिरयानी भैया हमेशा ही लाते हैं। तो यहाँ पे बहुत मज़ा आया था, हम लोग घूम फिर के आए, खाना वाना खाए और खाने के बाद फिर फ्रेंड्स बेड पकड़े और सीधा नींद आ गई। इतनी भयानक सी नींद आई ना फ्रेंड्स, तो आराम से हम लोग सो गए। तो ये ना बहुत ही ज़्यादा बेस्ट टाइम था जो कि मैं मायके में अपना बिता के आई हूँ, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया था। तो व्लॉग को पूरा एंजॉय करिएगा फ्रेंड्स और मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय। और मेरे वीडियोस अगर आपको अच्छे लगते हैं फ्रेंड्स तो चैनल को ना सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन जो है उसको प्रेस कर दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।